असलाम गूम एवर्यों वेल्कम बैक टू माई यूट्यूब चैनल हिबास किचन आज मैं आपको बिनाना है सिखा रही है बीफ कबाब जिसके लिए हमें जो चीजे चाहिए वो है एक किलो कीमा मैंने यहां दस से बारा जवे लेसन के लिए है जिने मैंने ब्रीक ब्रीक चॉप कर लिए है मैंने यहां लिए हाफ टेबल स्पून ब्लैक पैपर हाफ टी स्पून अजवाईन हस्बे जाईका नमक हाफ टी स्पून जीरा दो अंडे यहां मैंने साथ से आठ छो प्रूद आप दूद लेंगे जिसमें यह जो ब्रैड अची तरह गिली हो जाए अब हम सबसे पहले यह जो ब्रैड के पीसिज है उन पर डूद डाल देंगे और इनको अची तरह सोक कलेंगे ताकि यह नरम हो जाए अचे तरीके से मैंने वैसे यहां पर 1 फॉर्थ कप मिल्क लिया है ताकि अची तरह सोक हो जाए अब हमें इसे पांच से दास मिनट इसी तरह भीगे रहने देंगे ब्रैड को अब जब तक हमारी ब्रैड भीग रहेगी तब तक हम कीमे में डालेंगे अजवाइन फिर हम लोग इसमें डाल द इसमें लसन अब ऐसमें हम डालेंगे हरी मिर्षे जो हमने लेए हैं और फिर हम इसमें डालेंगे दोनों अंडे तोड़ के अब हम पुर्छा मट्रीयल को अच्छी तरह हम्हारा जो कीम है इसे अच्छी तरह से मिक्स कर ली आ हमें इसके चार से पांच कबाब बना लूँगी मैं जौ के चार से पाँत्र हैं, मैं दो इसके चार से कुबाब बना ली हैं अब हम लोग खुक लाइन लेंगे तो गाल भी काथ बहुत है। चासर मैं कबाब तो कोई लोग ने कोई अंडा या कुछ भी इस तरह नहीं है कि अपनाना है कि इसे नहीं है तो यह लोग विद्धा बनाना है कीमे के अंदर अंडा टाल लिया था तो इस पर हमने ऐसा कुछ भी नहीं लगाना है हमने बस simply कबाब को उठाना है और उठाके टेल में टालते हैं अब हम इसको एक तरफ को अधी तरह प्राइब होने देंगे फिर हम लोग दूसरी साइड पलटेंगे और उसको फ्राइब हो दूसरी कीाटंच ने यह तरह रहा है काले तंएगे अदे समय क्याएट खेंगे काफशन साइड़ हो लिए ना हम दूसरी साइड पने कबाब बिल्कुल त्यार हो गए हैं अब हम इने सेर्विंग दिश में निकाल लेंगे अब मैं इने का सूला बन कर दूंगे और मैं अब इने आस्ता आस्ता करके यह टिशू रख दिया मैंने प्लेट के पता कि इसमें जो एक्स्ट्रा ओल है वह यह सौक कर लें अब हम इने नकालते जाएंगे अब हमने हमारे जो कबाब है उन्हें बाएं नकाल लिए यह आप लोग देख सकते हैं कि किस तरह के लग रहे हैं हमारे कबाब है अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक शेयर जूरूर करें मेरे चैनल को जूरूर करें अल्ला